आज हम बात करेंगे बिहार के प्रमुख जल्प्रपात एवं उनकी स्थिति के बारे में जो की आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महतुपूर्ण है तो विडियो को लास्ट तक देखे और चैनल को सब्सक्राइब करें जल्प्रपात का नाम ककोलक नदी नदी को डर्मा पठार से उतरने वाली धारा स्थान जिला ककोलक नवादा जल्प्रपात का नाम सुखलदरी नदी कनहर स्थान जिला रुहतास जल्प्रपात का नाम धुवकुंड 30 मीटर नदी काव धोबा स्थान जिला तारा चंडी रुहतास जल्प्रपात का नाम दुर्गावती खादर को 80 मीटर नदी दुर्गावती स्थान जिला छान पापर रुहतास जल्प्रपात का नाम जियार्खंड नदी फुल्वर्या स्थान जिला जियार्खंड भोजपुर्ण जल्प्रपात का नाम खुवारीदा 180 मीटर नदी असाने स्थान जिला रुहतास जल्प्रपात का नाम राकिम कुण्ड नदी गाई घाट स्थान जिला रुहतास जल्प्रपात का नाम खुखारीद कुण्ड 90 मीटर नदी गोपत स्थान जिला रुहतास जल्प्रपात का नाम सुवारा 120 मीटर नदी पूर्वी सुवारा स्थान जिला रुहतास जल्प्रपात का नाम देवदारी 58 मीटर नदी कर्मनाशा स्थान जिला रुहतास पठार रुहतास जल्प्रपात का नाम तेलहरकुंड 80 मीटर नदी पश्चिम सुवारा स्थान जिला रुहतास पठार रुहतास तो दोस्तों आज हमने बिहार के प्रमुख जल्प्रपात एवं उनकी स्थिती के बारे में जाना ऐसी वीडियों के लिए वीडियों को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें जर बारे में स्थावर कुप जल्प्रपात एवं जरूर कारें